नमस्कार, गुड इवनिंग। competitioncommunity के कॉम्प्रिहेंसिव current affairs Program में मैं पुखराज एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करता हूं। और इस वीडियो में हम 17 से लेकर 23 मार्च 2022 तक के जो current affairs हैं उनका एनालिसिस कर लेंगे। जब मैं इसके लिए पीपीटी प्रिपेयर कर रहा था तो मैंने देखा कि पेपर नंबर 5 जो छत्तीसगढ़ की इकोनॉमी है उससे संबंधित दो बहुत बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं जिनके आने की प्रायिकता बहुत ज़्यादा है, उसको डिस्कस करेंगे, मैं आपको बताऊंगा। लेकिन उससे पहले मैं आपको बता दूं कि competitioncommunity से निरंतर जुड़े रहने के लिए आपको क्या करना है। तो आपको ये जो क्यूआर कोड दिख रहा है ना, इसको स्कैन कर लेना है। क्यों कर लेना है? तो जब आप इसको स्कैन करोगे तो हमारा नया एप्लीकेशन जो है competitioncommunity का, उसको आप डाउनलोड कर पाओगे। उसमें हमारे सभी कोर्सेज, पीडीएफ्स, वीडियोस जो है सब अवेलेबल रहेंगे। फिलहाल आपको बता दूं ये जो एप्लीकेशन है ये एंड्रॉयड डिवाइसेस के लिए है। गूगल प्ले में चाहो तो जाकर टाइप भी कर सकते हो competitioncommunity, और नया हमारा जो एप्लीकेशन है ब्लू कलर वाला वो आपको दिख जाएगा। आईओएस के लिए हम डेवलप कर रहे हैं, बहुत जल्दी आ जाएंगे आईफोन वालों, टेंशन मत लो आप लोग। बहरहाल बिना समय को वेस्ट करे स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले लास्ट वीडियो के क्वेश्चंस को लेते हैं। तो सत्य कथन का चयन करना है। एनटीपीसी लारा रायगढ़ को ऊर्जा श्रेणी में सेफ्टी इनोवेशन नेशनल अवार्ड 2021 से सम्मानित किया गया था। सही बात है, किया गया था। लारा जो super thermal thermal power station है उसकी स्थापित क्षमता कितनी है? अभी 1600 मेगावाट है, यह भी सही बात है। और इसकी विशेषता क्या देखी थी हमने? ये तार जो है ना, क्या बताऊं मैं, मेरा और तार का प्रेम जो है ना एकदम अपार है। तो 800 मेगावाट सुपर क्रिटिकल टेक्नोलॉजी इस संयंत्र की प्रमुख विशेषता है, ये बात भी मैंने आपको बताई थी। मतलब सत्य कथन अगर कहें तो उपरोक्त सभी क्या हैं? सत्य हैं। चलिए अगले क्वेश्चन पर आते हैं। मैनपाट महोत्सव 2022 का शुभारंभ किसके द्वारा किया गया था? तो संस्कृति मंत्री श्री अमरजीत भगत के द्वारा किया गया था मैनपाट महोत्सव का शुभ आरंभ। ठीक, नेक्स्ट क्या है? एशिया का सबसे बड़ा समुद्री फॉसिल पार्क, याद करो मनेन्द्रगढ़, दो नदी, कौन सी नदी देखे थे? एक देखे थे हसदेव नदी, और इसकी एक सहायक थी, नाम था क्या? हसिया, दोनों संगम पर। ठीक, अगला question, incredible journey of Kosa पुस्तक के संपादक, याद करना के एन किशोर जी और राजेंद्र मोहंती जी, दोनों ने मिलकर किया था। क्लियर है? तो किशोर जी मोहंती जी दोनों हैं। ऑप्शन में देखें तो डी ऑप्शन में दिया है ए और बी दोनों, इसलिए आपको ऑप्शन डी जो है वो लेना पड़ेगा। डन। चलिए क्वेश्चंस तो हो गए, और इसके बाद क्या करते हैं तो इस बार के current affairs पर आ जाते हैं। तो सबसे पहले राज्य स्तरीय खादी तथा ग्रामोद्योग प्रदर्शनी है। ये जो खादी वर्ड है ना, इस पर अपन डिस्कस करेंगे अभी।
ठीक है भाई, तो सबसे पहले ये प्रदर्शनी कहाँ लगी, तो ध्यान रखना, अगर आप पंडरी कभी गए होगे Raipur में, तो जो सिटी सेंटर मॉल है ना, उसके बगल में आप देखे होगे छत्तीसगढ़ हाट बाजार परिसर। देखे हो कि नहीं, कमेंट करके मेरे को बताना। यहाँ पर 22 से 31 मार्च 2022 तक ये 10 दिवसीय प्रदर्शनी जो है उसे लगाया गया है। किसने इसका आयोजन किया है? तो छत्तीसगढ़ का जो खादी और ग्रामोद्योग बोर्ड है उसने किया है। अच्छा, अब सेरेमनी में मुख्य अतिथि कौन थे? तो देख लीजिए भाई, गुरु रुद्र कुमार जी, जो कि पब्लिक हेल्थ इंजीनियरिंग, लोक स्वास्थ्य यांत्रिकी और ग्रामोद्योग विलेज इंडस्ट्रीज के क्या हैं, मंत्री हैं। ठीक है, अध्यक्षता किन्होंने की है? तो श्री राजेंद्र तिवारी जी ये अध्यक्ष हैं छत्तीसगढ़ खादी तथा ग्रामोद्योग बोर्ड के। ठीक है, तो हमने कुछ फैक्ट्स को देख लिया। पहला फैक्ट था कहाँ हुआ है, तो ये प्री का क्वेश्चन बन सकता है। अगला है कब हुआ है, तो ये प्री का सेकंड क्वेश्चन बन सकता है। तीसरा देखा है किसने किया, ये भी प्री का एक क्वेश्चन बन सकता है। तीन क्वेश्चन हमने देख लिया। ठीक, चौथा क्वेश्चन, मुख्य आतिथ्य किसका था, चीफ गेस्ट कौन थे, तो ये एक क्वेश्चन। अध्यक्ष कौन थे, ये एक क्वेश्चन। तो पांच क्वेश्चन प्री के यहीं से बन सकते हैं। ठीक है, अब आ जाते हैं थोड़ा सा मेंस के अप्रोच पर। आपको पूछेगा राज्य स्तरीय खादी तथा ग्रामोद्योग प्रदर्शनी जो आयोजित होती है उसका क्या उद्देश्य है। ये थर्टी वर्ड्स में आपको पेपर पांच में पूछ लेगा। समझ में आ गया? या इस पॉइंट को आप सीधा ऐसे में यूज कर सकते हो। कैसे यूज करोगे अभी मैं आपको बताता हूं। ठीक है, देखिए अब छत्तीसगढ़ में जो महिला स्व सहायता समूह है, विमेन सेल्फ हेल्प ग्रुप है, बुनकर हैं मतलब व्यूअर हैं, और जो ग्राम उद्योग, ग्राम उद्योग हैं, विलेज बेस्ड इंडस्ट्रीज, इनका कंप्लीट डेवलपमेंट, सर्वांगीण विकास के लिए क्या किया गया है, तो खादी और ग्राम उद्योग के जो उत्पाद हैं, प्रोडक्ट हैं, उनके लिए प्रदर्शनी मतलब एग्जीबिशन कम सेल ऑर्गेनाइज किया गया। क्लियर है ये? तो अगर पूछे राज्य स्तरीय खादी तथा ग्रामोद्योग प्रदर्शनी का उद्देश्य क्या है, तो आप बताएंगे इसके माध्यम से क्या किया जाता है, तो women self help groups, weavers मतलब बुनकर, और विलेज बेस्ड इंडस्ट्रीज ग्रामोद्योग जो है उनका सर्वांगीण विकास किया जाता है, कंप्लीट डेवलपमेंट किया जाता है। कैसे? तो इनके लिए एक एग्जीबिशन कम सेल लगाकर, प्रदर्शनी सह विक्रय लगाकर। क्लियर है ये? अच्छा, ग्रामीण अर्थव्यवस्था से संबंधित अगर कोई ऐसे आ जाए तो आप बता सकते हैं ग्रामीण अर्थव्यवस्था को प्रमोट करने के लिए छत्तीसगढ़ खादी और ग्रामोद्योग बोर्ड के द्वारा राज्य स्तरीय खादी तथा ग्रामोद्योग प्रदर्शनी लगाई जाती है। क्लियर है ये? तो इस दो प्रकार से आप इसको मेंस में यूज कर सकते हैं, पांच प्रकार से आप इसको किस में कर सकते हैं, तो प्री में यूटिलाइज कर सकते हैं। अच्छा, अब ये प्रदर्शनी सह विक्रय है, मतलब एग्जीबिशन भी है और सेल भी है यहाँ पर। तो कौन कौन सी चीजें दिखेंगी बिकेंगी, तो कोसा, खादी, हैंडलूम, चिकनकारी। ये चिकनकारी नहीं है जी खाने वाला, आप लोग ना ऐसा मत कर देना। वो पिक्चर देखे हो जॉली एल एल बी टू, उसमें वो वकील साहब रहते हैं, बोलते हैं क्या ये लखनऊ है, यहाँ चिकन दो प्रकार का मिलता है, एक खाने वाला एक पहनने वाला। खाने वाला पहना तो इज्जत खराब और पहनने वाला खाया तो पेट खराब। समझ में आया? तो ध्यान रखना, चिकनकारी, चिकन वर्क, चिकन करी नहीं है ना, चिकन काड़ी नहीं है, समझ लिए। फिर बनारसी वस्त्र हैं, बेल मेटल के आर्ट हैं, उसके अलावा टेराकोटा, बांस और काष्ठ शिल्प, ये सारी चीज़ें ऐसी है जो कि वहाँ पर क्या होंगी, एग्जीबिशन में देख भी सकेंगे और सेल में आप खरीद भी सकेंगे। ठीक। अच्छा, अब मैंने कहा था ये जो वर्ड खादी है ना, इससे संबंधित कुछ चीज़ों को मैं ऐड करूंगा। तो अगर आपने छत्तीसगढ़ के इतिहास को पढ़ा होगा तो आपने पढ़ा होगा जब भारत में असहयोग आंदोलन चल रहा था, नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट, तो इस समय क्या किया जा रहा था, खादी को प्रमोट भी किया जा रहा था, खादी का प्रचार किया जा रहा था। और इसी क्रम में सात से लेके पंद्रह अक्टूबर वर्ष था उन्नीस सौ इक्कीस को क्या किया गया था, तो Raipur का जो रावण भाठा है वहां पर खादी सप्ताह मनाया गया था। क्या मनाया गया था? खादी सप्ताह, सात से लेकर पंद्रह अक्टूबर उन्नीस सौ इक्कीस। अच्छा, धमतरी में बाबू छोटेलाल श्रीवास्तव, बीसीएस बाबू छोटेलाल श्रीवास्तव, इन्होंने क्या था, अपने निवास पर खादी उत्पादन केंद्र खोला था। क्या खोला था? खादी उत्पादन केंद्र खोला था। इसके अलावा मैं आपको बता दूं, यहां लिखूं क्या, बिलासपुर में, कहां पर? बिलासपुर में देवता दीन, बड़ा होना चाहिए मेरे हिसाब से, देवता दीन तिवारी जी ने खादी को प्रमोट करने के लिए क्या किया था, तो खादी भंडार खोला था। तो देवतादीन तिवारी बिलासपुर, इन्होंने क्या किया था? खादी को प्रमोट करने के लिए खादी भंडार खोला था। और मैंने क्या बताया था, धमतरी में बाबू छोटे लाल जी श्रीवास्तव ने खादी उत्पादन केंद्र खोला था, और वो भी क्या किया था, तो अपने घर पर ही खोला था। चलिए अब नेक्स्ट क्या है, तो नेक्स्ट है मनरेगा में जो लेबर बजट को बढ़ाने का छत्तीसगढ़ का प्रस्ताव था उसको केंद्रीय ग्रामीण विकास मंत्रालय ने क्या कर दी है, तो मंजूरी दे दी है। ठीक है, यहां पर ये जो शब्द है ना मनरेगा, ये हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। इसका छत्तीसगढ़ में किस प्रकार से क्रियान्वयन किया गया है, इसके ऊपर 30 या 60 वर्ड्स में आपको सीधा पेपर 5 में क्वेश्चन आ सकता है, या एम्प्लॉयमेंट से संबंधित अगर कोई ऐसे आए तो भी आप इसके डेटा को इस्तेमाल कर सकते हो। क्लियर? तो ये जो टॉपिक है ना थोड़ा सा मेंस ओरिएंटेड है। तो न्यूज़ पर आने से पहले मनरेगा को एक बार देख लेते हैं। महात्मा गांधी राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी योजना। योजना से पहले ना मैं आपको अधिनियम समझाता हूं। अधिनियम 2005, इंग्लिश में क्या हो जाएगा? Mahatma Gandhi national rural employment guarantee act. Clear है? तो 2005 में ये मनरेगा एक्ट आता है, जिसके अंदर, अंदर क्या, जिसके अंतर्गत जो ग्रामीण क्षेत्र में निवास करने वाले परिवार हैं उनको क्या दिया जाए, तो उन्हें आजीविका की सुरक्षा दी जाए, मतलब सिक्योरिटी ऑफ लाइवलीहुड। अब आजीविका या लाइवलीहुड मिलेगा कहाँ से, तो काम करके, मतलब सीधा सीधा क्या किया जाए, इनको रोजगार दिया जाए। क्लियर है? इसका क्रियान्वयन छत्तीसगढ़ में 3 फेज में हुआ है। कितने फेज में हुआ है? 3 फेज में। पहला डेट याद रखना 2 फरवरी 2006, फिर यहाँ ना 2007 लिख लेना, फिर यहाँ पर 2008 लिख लेना। डेट डालना 1 अप्रैल, फिर डालना 1 अप्रैल। तो 2 फरवरी 2006 को महात्मा गांधी राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी अधिनियम के अंतर्गत जो योजना है उसको छत्तीसगढ़ के 11 जिलों में स्टार्ट किया गया। 1 अप्रैल 2007 को 4 और जिलों में इसे क्या किया गया, स्टार्ट किया गया। और 1 अप्रैल 2008 से ये छत्तीसगढ़ के सभी जिलों में लागू है। 11 और 4 के नाम जो हैं इकोनॉमिक सर्वे मिल जाएंगे, लेकिन याद मत करना, अभी तक ऐसा प्रश्न नहीं पूछा गया है, तो करोगे तो अननेसेसरी अपने दिमाग में प्रेशर डालोगे, काम नहीं आएगा। क्लियर? तो कभी सीधा इसका ऑब्जेक्टिव पूछ दे, उद्देश्य पूछ दे 30 वर्ड्स में, तो यही है, ग्रामीण क्षेत्र में निवासरत जो परिवार है उनको आजीविका सुरक्षा देना या सिक्योरिटी ऑफ लाइवलीहुड देना, जो रूरल फैमिलीज हैं उनको। उसके अंतर्गत छत्तीसगढ़ में महात्मा गांधी रोज राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी योजना को कब स्टार्ट किया गया है, तो 3 फेजेस में। सबसे पहले शुरुआत हुई है इसकी 2 फेब 2006 11 जिलों में, फिर 1 अप्रैल 2007 को आगे 4 जिलों में, और उसके बाद 1 अप्रैल 2008 से सभी जिलों में इसे स्टार्ट कर दिया गया। क्लियर है? अब थोड़ा सा वापस आते हैं न्यूज़ पर। तो बेसिकली क्या है, एक चीज़ को समझना, अगर एक व्यक्ति एक दिन का काम करे तो ये मानव है और ये दिवस है, मैन और डे। तो एक व्यक्ति एक दिन काम करे तो एक मानव दिवस है, दो व्यक्ति एक दिन काम करे तो दो एकम दो, दो मानव दिवस है। वैसे ही एक व्यक्ति दो दिन काम करे तो भी दो मानव दिवस या मैन डे कहलाता है। क्लियर? तो ध्यान आपको ये रखना है कि जो चालू वित्त वर्ष है, जो करंट फाइनेंशियल ईयर है 2021-22, जो कि 31 मार्च 2022 तक चलेगा। क्लियर है? इसमें मनरेगा के अंतर्गत टारगेट क्या था कि साल भर में साढ़े तेरह करोड़, 13.5 करोड़ मानव दिवस मैन डेज का रोजगार सृजित करना है। लेकिन इसको ना अभी फरवरी मंथ तक ही क्या कर लिया गया, अचीव कर लिया गया। ठीक है, तो छत्तीसगढ़ ने प्रस्ताव भेजा था केंद्रीय ग्रामीण विकास मंत्रालय को कि जो टारगेट है साढ़े तेरह करोड़ का, इसको बढ़ाकर क्या किया जाए तो 15 करोड़ 72 लाख मानव दिवस या मैन डे कर दिया जाए, ताकि अतिरिक्त मतलब एक्स्ट्रा एम्प्लॉयमेंट जो है उसका क्या किया जा सके, जनरेशन किया जा सके। ठीक है, तो ये न्यूज़ आप समझ गए कि मनरेगा का जो टारगेट था उसको हमने फरवरी मंथ तक ही अचीव कर लिया, साढ़े तेरह करोड़ का टारगेट। अब देखो कितने परिवार इससे बेनिफिट हो रहे हैं, तो लगभग 28 लाख से अधिक परिवार जो है इससे क्या हो रहे हैं, बेनिफिट हो रहे हैं। अच्छा, और कितने लोगों को या श्रमिकों को काम मिल रहा है, तो 54 लाख 5,000।
तो एक अप्रॉक्सीमेट आप याद रख लेना, अट्ठाईस एकम अट्ठाईस, अट्ठाईस दूनी छप्पन होता है, तो 28 लाख परिवार है और ये छप्पन नहीं चौवन, फिफ्टी फोर है, तो 54 लाख श्रमिक या लेबर्स को काम मिला है। ठीक है, ये डेटा। और इससे भी इंपॉर्टेंट एक डेटा है कि कितनी ऐसी फैमिली है, तो ध्यान रखना 4.75 लाख, 4.75 लाख ऐसे परिवार हैं जिनको 100 दिनों से अधिक का रोजगार मुहैया कराया गया है। 4.7 लाख परिवार, समझ में आ गया आप लोग को? तो 4.75 लाख परिवार को 100 दिवस से अधिक का रोजगार मुहैया कराया गया है। डन। तो कौन-कौन सी चीजें इंपॉर्टेंट है, क्या टारगेट था, 13.5 करोड़, क्लियर है ये। ध्यान रखना कितने फैमिलीज तो 28 लाख, कितने लेबर तो लगभग 54 लाख लेबर को क्या मिला है, काम मिला है। और दूसरा कितनी फैमिली को 100 दिन का या 100 दिन से अधिक का रोजगार मिला है, तो 4.7 लाख फैमिलीज। ये आपके ऐसे में कहाँ आ सकता है। डन। चलो अब नेक्स्ट, नेक्स्ट देखते हैं क्या है। तो संगीता खालखो बनी राज्य स्तर पर सबसे अधिक लेन देन करने वाली बैंक सखी। तो बैंक सखी एक ऐसी योजना है जिसके अंतर्गत ग्रामीण परिवेश में रहने वाली जो महिलाएं हैं उनको क्या बनाया जाता है, बैंक सखी, ताकि ये क्या कर सकें, तो गांव में जो लोग रहते हैं जो कि बैंक नहीं जा सकते या जिनका घर बैंक से दूर है उनको बैंकिंग फैसिलिटीज जो है वो दे सकें ये। और इसके लिए इनको राष्ट्रीय ग्रामीण आजीविका मिशन बिहान जो है उसके अंतर्गत क्या किया जाता है, तो प्रशिक्षण या ट्रेनिंग भी दिया जाता है। अभी जो राष्ट्रीय ग्रामीण आजीविका मिशन है ये हमारे मेंस पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अब इसको थोड़ा सा देख लेते हैं अपन। मान लीजिए इसके ऊपर आपको 30 या 60 वर्ड्स में एक शॉर्ट नोट लिखने के लिए आ जाए, तो आपको क्या बताना होगा, तो आपको ये बताना होगा कि स्वर्ण जयंती स्वरोजगार जो योजना थी, स्वर्ण जयंती स्वरोजगार योजना, इसी का पुनर्गठन करके और इसे बंद करने के बाद 1/4/2013 को राष्ट्रीय ग्रामीण आजीविका mission, national rural livelihood mission NRLM, इसकी शुरुआत की गई। इसका उद्देश्य क्या है, तो स्व रोजगार जो है इसके अवसरों को निर्मित करना, ताकि जो ग्रामीण परिवार हैं उनकी जो गरीबी है उसे क्या किया जा सके, दूर किया जा सके। क्लियर? तो मैंने आपको क्या बताया, स्वर्ण जयंती, यहाँ पर एक शब्द है ना ग्राम, स्वर्ण जयंती ग्राम स्वरोजगार योजना जो है उसी को पुनर्गठन करके उसको बंद करने के बाद 1/4/2013 को नेशनल रूरल लाइवलीहुड मिशन, राष्ट्रीय ग्रामीण आजीविका मिशन को स्टार्ट किया गया। इसके अंतर्गत स्वरोजगार, सेल्फ एम्प्लॉयमेंट का सृजन किया जाता है, उसे डेवलप किया जाता है कह सकते हो, ताकि जो ग्रामीण परिवार हैं, रूरल फैमिलीज हैं, उनकी गरीबी को क्या किया जा सके, दूर किया जा सके। ठीक है भाई। अच्छा, अब इसी के अंतर्गत बैंक सखियों को ट्रेनिंग दिया जाता है। तो वैसे ही राष्ट्रीय ग्रामीण आजीविका मिशन बलरामपुर जो है उसके ताता पानी में एक बैंक सखी हैं जिनका नाम है क्या, संगीता खालखो। अब ताता पानी का आप जानते हो, यहाँ पर क्या है तो प्राकृतिक गर्म जल का स्रोत, नेचुरल हॉट वाटर स्प्रिंग है। 99 डिग्री सेल्सियस के आसपास टेम्परेचर रहता है, पानी में सल्फर की मात्रा होती है। क्लियर है, अपने आप में एकमात्र हॉट स्प्रिंग है छत्तीसगढ़ में, सल्फर की मात्रा होती है, तो जिनको स्किन डिसीज है वो लोग नहाते हैं तो इनको बहुत ज़्यादा फायदा होता है। ठीक है, तो ताता पानी के बारे में थोड़ा सा जान गए। फिर से संगीता खालखो जी पर आते हैं। तो इन्होंने कितने का ट्रांजैक्शन कराया है, एक करोड़ छत्तीस लाख का ट्रांजैक्शन कराया है, और इसी के साथ सबसे अधिक ट्रांजैक्शन कराने वाली ये बैंक सखी बन गई हैं छत्तीसगढ़ की। क्लियर। इसके अलावा इन्होंने क्या किया है तो 513 बचत खाते, सेविंग्स अकाउंट भी खोले हैं। फिर इनको ट्रेनिंग भी मिलता रहता है, बता ही दिया हूँ। उसके बाद 8 मार्च 2022 विश्व महिला दिवस के अवसर पर संगीता खालखो जी हैं, इनको क्या किया गया, सम्मानित किया गया। कहाँ सम्मानित किया गया है, तो जो ग्राहक सेवा केंद्र है जिसके माध्यम से इन्होंने बचत खाते, सेविंग्स अकाउंट खोले हैं, वही जो ग्राहक सेवा केंद्र है ना उसका राज्य स्तरीय कार्यालय है, राज्य स्तरीय स्टेट लेवल का ऑफिस है, कहाँ पर, Raipur में। तो वहीं पर क्या किया गया है, इन्हें सम्मानित किया गया है। क्लियर है। न्यूज़ कैसा है, तो प्री ओरिएंटेड है। किसको मिला है, तो संगीता खालखो जी को। इसमें जो नेशनल रूरल लाइवलीहुड मिशन है ये मेंस के लिए 30 या 60 वर्ड्स का क्वेश्चन है। ठीक, चलिए अब नेक्स्ट देख लेते हैं। नेक्स्ट क्या है, फाल्गुन मड़ई मेला। तो दंतेवाड़ा में एक प्रसिद्ध फाल्गुन मड़ई मेला जो है उसका आयोजन प्रतिवर्ष किया जाता है। फागुन मास में शुक्ल पक्ष जो है ना उसकी षष्ठी से लेके पूर्णिमा तक। क्लियर है? तो फाल्गुन मास में शुक्ल पक्ष की षष्ठी से लेके पूर्णिमा तक ये आपको सीधा प्री में पूछ देता है। तो ऐसी मान्यता है कि इस दौरान माँ दंतेश्वरी जो हैं और वो सभी देवी देवताओं के साथ क्या करती हैं तो होली का उत्सव मनाती हैं। उसी उपलक्ष्य में इस मड़ई का आयोजन किया जाता है। ठीक है, तो माँ दुर्गा के जो नौ रूप हैं उनकी पूजा के साथ नौ दिन तक माता की पालकी निकाली जाती है। ठीक है, और यहाँ पर जितनी भी रस्में होती हैं वो सब कहाँ पर होती हैं तो दंतेवाड़ा। आपने देखा होगा बस्तर दशहरा जो है उसमें रस्में कहाँ होती हैं तो ज़्यादातर रस्में जो हैं वो जगदलपुर में होती हैं। तो यहाँ पर जो मड़ई मेला है वो कहाँ पर रस्में हो रही हैं तो दंतेवाड़ा। ठीक है, प्री पॉइंट ऑफ व्यू से ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। एक तो पहले पूछ सकता है कि किस मास में, अब देखो मास में तो दिया अच्छा है फाल्गुन मड़ई मेला, तो इससे फिर आपको डिटेल करेगा, डिटेल में पूछेगा कि मा, जो मास है मतलब फाल्गुन है उसकी कौन सी तिथि से कब तक या कितने दिनों तक, ये दो क्वेश्चन बन सकते हैं। तो लगभग सात सौ देवी देवता जो है वो आमंत्रित होते हैं बस्तर संभाग के और उड़ीसा का जो नवरंगपुर है। क्लियर है? अब उड़ीसा का नवरंगपुर अगर आपको याद आ रहा होगा तो आपको एक नदी आनी चाहिए याद, जिसका नाम है क्या, सोंढूर नदी। ध्यान रखना सोंढूर नदी जो है ना, ग्रंथ अकेडमी प्रकाशन के हिसाब से इसका उद्गम कहाँ है, उड़ीसा के नवरंगपुर से। और आपको यह भी पता होना चाहिए कि महानदी, पैरी और सोंढूर इनका संगम कहाँ है तो राजिम। इसके अलावा ध्यान रखना शिवरी नारायण में महानदी का, शिवनाथ का और जोंक का संगम है। शिवरी नारायण कहाँ है तो जांजगीर चांपा जिला में है। उसके अलावा चंद्रपुर जो है जांजगीर चांपा का, महानदी, मांड और लात का संगम है। इसके अलावा राजनांदगांव जिले का खैरागढ़ है, वहां पर आमनेर, मूसका और पिपरिया का भी संगम है। क्लियर है? तो कुछ चीजें आ गई तो मैंने साथ में एक्सप्लेन कर दिया ताकि आपको छोटा मोटा चीज जो है वो रिवाइज हो जाए। चलिए अब नेक्स्ट क्या है देखते हैं। तो फूड प्रोसेसिंग के क्षेत्र में उत्कृष्ट कार्य करने के लिए छत्तीसगढ़ की आदिवासी महिलाएं जो है इन्हें क्या किया गया है तो सम्मानित किया गया है। तो एमएसएमई मंत्रालय, ministry for micro small and medium enterprise, इसने क्या किया था, दिल्ली में फाइव ट्रिलियन डॉलर इकोनॉमी Investment and business summit cum award का कार्यक्रम रखा था, जिसमें छत्तीसगढ़ की महिलाओं को सम्मानित किया गया। अब इनका एक समूह है जिसकी ओर से उनके कंसल्टेंट सिद्धार्थ पांडे जी, इन्होंने क्या किया, अवार्ड को लिया। क्लियर है? तो ध्यान रखना, छत्तीसगढ़ का कोंडा गांव, ये जो जिला है, कोंडा गांव जिला जो है ना, उसकी महिलाओं ने उड़ान महिला किसान प्रोड्यूसर नाम की एक कंपनी बनाई है, जिसका एक ब्रांड है, नाम है क्या, कोंडानार। बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो ब्रांड क्या है, कोंडानार। विमेन एम्पावरमेंट, महिला सशक्तिकरण, वो भी आर्थिक दृष्टिकोण से या इकोनॉमिक इंडिकेटर के हिसाब से। ये न्यूज़ बहुत इंपॉर्टेंट है, ऐसे में काम में आ सकता है आपको। क्लियर है ये? ये लोग क्या करते हैं, बहुत सारे उत्पादों का निर्माण करते हैं और अपने brand name Kondanaar brand name से इसे बेचते हैं। अब ये जो कंपनी है महिला किसान प्रोड्यूसर उड़ान महिला, महिला किसान प्रोड्यूसर, इसमें कितने हैं, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स में 10 लोग हैं। 30 से ज़्यादा महिला स्वयं सहायता समूह, विमेन सेल्फ हेल्प ग्रुप्स जो हैं इससे जुड़े हैं। जो लोग क्या क्या बनाते हैं, तो अचार, चटनी, मिल्क शेक, कुकीज़। छत्तीसगढ़िया कुकीज़ जानते हो नहीं? तो छत्तीसगढ़िया कुकीज़ हम लोग किसको बोलते हैं, तो छत्तीसगढ़िया कुकीज़ हम लोग बोलते हैं खुरमी। मेरे बताना खुरमी जो है कौन तिहार बना खाथन। इसके अलावा तिखुर है, नारियल तेल है, इसके सहित 30 से ज़्यादा खाद्य सामग्री बनाने का काम ये महिलाएं जो है करती हैं अपने ब्रांड के माध्यम से। ठीक है, तो ध्यान आपको ये रखना है कि ये जो कोंडानार ब्रांड है, अब ये देश नहीं दुनिया में भी फेमस है। दुबई का जो एक्सपो है, दुबई एक्सपो, इसमें भी क्या किया गया है, तो कोंडागांव का ये जो उड़ान है, इसके प्रोडक्ट्स का वर्चुअल प्लेटफॉर्म के पर इसके प्रोडक्ट्स को रखा गया था। वर्चुअल प्लेटफॉर्म पर रखा गया था मतलब फिजिकली दुबई एक्सपो में लोग नहीं गए थे, बट वर्चुअली जो है ये शामिल हुए थे दुबई एक्सपो में, इनके प्रोडक्ट्स को रखा गया था और अनेक लोग जो कि अलग-अलग देशों से थे, उन्होंने क्या किया, इन प्रोडक्ट्स के बारे में इंक्वायरी ली या जानकारी को ली। तो मैं आपको ये तो बता दिया कि मेंस पॉइंट ऑफ व्यू से क्या इंपॉर्टेंस है, प्री पॉइंट ऑफ व्यू से इसका क्या इंपॉर्टेंस है, तो आपको ब्रांड नेम पूछ सकता है। क्लियर है ये कि कोंडागांव जिले में जो महिलाएं हैं, उड़ान महिला किसान प्रोड्यूसर की जो कंपनी है उसका ब्रांड नेम क्या है, तो कोंडानार ब्रांड नेम है, ध्यान में रखना। या पूछ सकता है कोंडानार ब्रांड नेम जो है इसका संबंध किससे है, तो दोनों तरीके से प्रश्न आपको पूछ सकता है। चलिए आज के लास्ट न्यूज पर आते हैं। तो सी मार्ट लास्ट वीडियो में डिस्कस किए ही थे, तो सी मार्ट जो है उसके लोगों का विमोचन किया है, ठीक है, किसने किया है, तो भूपेश बघेल जी ने किया है। तो सी मार्ट का ये जो लोगो है आप देख सकते हैं, इस लोगो का विमोचन जो है हमारे चीफ मिनिस्टर सर ने कर दिया है। ठीक, अब सी मार्ट क्या है? तो हमारी जो ग्रामीण अर्थव्यवस्था है, रूरल इकोनॉमी है, उसका क्या करना है, तेजी से विकास करना है और गांव में जितने प्रोडक्ट्स या उत्पाद तैयार हो रहे हैं उसको जो शहर के मार्केट है उससे जोड़ने के लिए सी मार्ट जो है उसे सरकार चालू कर रही है। ठीक है, तो हमारे यहाँ पर जो महिला स्व सहायता समूह है, विमेन सेल्फ हेल्प ग्रुप्स हैं, हमारे यहाँ पर जो शिल्पी हैं या क्या हैं, क्राफ्टमैन्स हैं, बुनकर या व्यूअर्स हैं, दस्तकार हैं, कुंभकार हैं, मतलब पॉटर्स हैं, क्राफ्ट्समैन हैं। तो बेसिकली ये लोग और इनके अलावा ग्रामों में और छोटे-मोटे कॉटेज इंडस्ट्री में जो भी चीज़ें उत्पादित हो रही हैं, सबका एक प्रॉपर मार्केटिंग हो और सभी को एक फेयर प्राइस पर बेचा जा सके एक आधुनिक शोरूम के माध्यम से, मतलब एक प्रॉपर, अ, कंटेम्प्रेरी शोरूम के माध्यम से। इसलिए सी मार्ट जो है उसे स्थापित किया जा रहा है। ठीक है, अच्छा, अब पहले चरण में जितने जिला मुख्यालय हैं उसमें नगर निगम में 8 से दस हजार वर्ग फीट और अगर नगर पालिका है वहां पर तो 6 से आठ हजार वर्ग फीट में ये जो आधुनिक शोरूम है सी मार्ट का, उसकी स्थापना की जा रही है। क्लियर है ये? तो सी मार्ट जो है उसके उद्देश्य को आप 30 वर्ड्स में रेडी कर लेना। ये मेंस का क्वेश्चन है। किसने विमोचन किया, ये प्री का क्वेश्चन है। 30 वर्ड्स में इसके ऊपर बोल भी सकता है कि भाई 30 या 60 वर्ड्स में सी मार्ट के ऊपर आप क्या करो, तो एक शॉर्ट नोट लिखो। तब उद्देश्य तो बताना ही ये कि क्या उद्देश्य है। क्लियर है? अच्छा, इसके साथ आप ये भी ऐड कर देना तो ग्रामीण अर्थव्यवस्था है उसके विकास के लिए। उसके बाद लास्ट में आप जगह बच जाए तो प्रोविजन भी बता सकते हो कि कहाँ पर कितने हजार स्क्वायर फीट पे ये शोरूम जो है उसे बनाया जाएगा। चलिए तो इस वीडियो को एंड करते हैं कुछ क्वेश्चंस के साथ। देखिए पहला क्वेश्चन क्या है, निम्न में से कौन छत्तीसगढ़ राज्य के ग्रामोद्योग मंत्री हैं? ठीक है, पहला। सेकंड क्वेश्चन क्या है, 21-22 के लिए मनरेगा के तहत रोजगार सृजन का क्या लक्ष्य था, अपन डिस्कस किए ही हैं। फिर अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस के अवसर पर सम्मानित संगीता खालखो जो हैं वो किस क्षेत्र से संबंधित हैं? अगला क्वेश्चन क्या है, दंतेवाड़ा में आयोजित होने वाले फाल्गुन मड़ई मेला का आयोजन कितने दिनों के लिए किया जाता है? ठीक है, गिन लेना, तिथि बताया हूं। उसके बाद एमएसएमई मंत्रालय नई दिल्ली द्वारा फूड प्रोसेसिंग के क्षेत्र में सम्मानित आदिवासी महिलाएं निम्न में से किस नाम से अपने ब्रांड का संचालन कर रही हैं? क्लियर है ये? और फाइनली क्या है, सी मार्ट का लोगो है, इसका विमोचन किसके द्वारा किया गया है? क्लियर है? ये तो छह क्वेश्चंस हैं जो कि मैंने आपको दिया है प्री से, और कुछ मेंस के भी क्वेश्चन दिए ताकि आप क्या कर सके, इसको प्रैक्टिस कर सके। चलिए तो इस वीडियो को यहीं तक एंड कर देते हैं और इसके बाद मैं आपसे मिलूंगा मेरे अगले वीडियो में। तब तक के लिए thank you and take care.